नमस्कार वेब दोने नियूज में आपका स्वागत है और नेजर डालते हैं अचकी प्रमुक खबरों पर जैल अलिता को बड़ी राहत करनाटक हाई कोट ने किया बड़ी करनाटक उच्चन अलिय ने आयसे अधिक संपत्ती मामले में निचली अदालत का फैसला रद्द करते हुए तमिल नाडू की पूर्व मुख्य मंत्री जै जै ललिता समेत सभी चारो आरोपियों को आज बरी कर दिया करीब 68 करोड रुपे के आयसे अधिक संपत्ती अर्जित करने के मामले में निचली अदालत से मिली चार साल की कैद और 100 करोड रुपे के जुर्माने की सजा के खिलाफ जै ललिता ने करनाटक उच्चन अलिय में अपिल दायर की थी आयसे अधिक संपत्ती मामले में बरी करने के लिए जै ललिता ने करनाटक उच्चन अलि के फैसले की सरहाना की जै ललिता ने कहा कि इस फैसले से उन्हें काफी संतुष्टी मिली है इस फैसले के बाद तमिल्नाडू में उनके समर्थकों में खुशी की लहर दोड़ गई है अब वे फिर से मुख्यमंत्री का पदबार ग्रहन करेंगी संबावतर 17 मैं को वेशपत ले इस समय राज्य के मुख्यमंत्री ओ पन्निर से लवम है राजनास सिंग ने कहा कि दाउद पाकिस्तान में है और हम उसे वापस लाकर ही रहेंगे केंब्रिय ग्रह मंत्री राजनास सिह ने सोमवार को अंडलवर्ट सरगना और वर्ष 1993 के मुंबई बम धमाकों के आरोपी दाउद इब्राहिम को लेकर लोकसभा में बयान दिया उन्होंने कहा कि दाउद के पाकिस्तान में होने की विश्वस निये जानकारी है पाकिस्तान इसमें सयोग नहीं कर रहा लेकिन मैं सदन को आश्वस्त करना चाहता हूँ कि हम उसे हर हाल में भारत लाकर रहेंगे राजनाज सिंग ने कहा कि पाकिस्तान ऐसे वेक्ति का पता लगाने के लिए बात दे है जिसके बारे में रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया गया है ताकि नोटिस जारी करवाने वाला देश उस वेक्ति के संबन्द में प्रत्यरपन या निर्वासन या कोई अन्य कानूनी प्रक्रिया आरम कर सके उन्होंने यह भी का कि पाकिस्तान को परियाप्त दस्तावेज और अन्य साक्ष सोपे जाने के बावजूद पाकिस्तान दाउत का पता लगाने और कानुनी प्रक्रिया आरम करने में विफल रहा है लादेन एंकाउंटर मामले में पाकिस्तान के बारे में एक नया खुलासा अमेरिका को अलकाइदा सरगना ओसामा बिन लादेन के खिलाफ चलाए गए अभियान के लिए सारी खुफिया जानकारी पाकिस्तान से ही मिली थी हलाकि इसकी सफल्टा को दुनिया के सामने अमेरिका की बड़ी उपलब्दी के रूपे पेश किया गया और पाकिस्तान को खलनायक बना दिया गया आमेरिकी खोजी पत्रकार और लेखक सीमोर E.H.lish ने ये पाकिस्तान के अकबार डॉन को दिये साक्षात कार में दावा किया है उड़ोंने कहा कि पाकिस्तान में अमेरिका ने लादन के खिलाफ जो गुप्त अभियान चलाया था उसमें पाकिस्तान की खुफिया एजनसी आईएसाई ने पूरी मदद की थी यदि हम मदद नहीं मिलती तो अमेरिका के लिए उसामा तक पाहुचना हर किस संभाव नहीं था ये थे आज के मुखे समाचार और ने खबरों के लिए देखते रहिए